जी, क्या बात है, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया। और तो आज का काफिला जो पहुंचा है हमारा वो है सोनीपत। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much. यहाँ पर तमाम वो सारे लोग जो मौजूद हैं उन सब का बहुत बहुत शुक्रिया। बातचीत का सिलसिला शुरू करूंगा। मुझे मालूम है चुनाव है, चुनाव में बातचीत ज्यादा अच्छी नहीं लगती, मुद्दे की बात अच्छी लगती है, लेकिन मुद्दा चुनाव के समय में कहीं पीछे छूट जाता है, बातचीत तो सिर्फ होती है। बहरहाल मैं यहाँ पे जो तमाम सारे लोग मौजूद हैं उन सबका बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much sir, thank you, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया जो यहाँ पे मौजूद हैं। मैं तारुफ भी कराऊंगा जो लोग हमारे साथ मौजूद हैं, जो शख्स आज यहाँ पे मौजूद मौजूद हैं बातचीत करने के लिए, उनका मैं परिचय करा दूं। सुरेंद्र चिकारा जी हमारे साथ मौजूद हैं इंडियन नेशनल लोकदल से, बहुत बहुत शुक्रिया सुरेंद्र जी, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much. Nishant Chhokar साहब हमारे साथ बी जे पी का पक्ष रखने के लिए मौजूद हैं, बहुत बहुत शुक्रिया निशांत जी। अमित बिंदल जी हमारे साथ जे जे पी से मौजूद हैं, बहुत बहुत शुक्रिया, प्रत्याशी हैं, यहां से चुनाव भी लड़ रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much. Vimal Kishore ji हैं हमारे साथ, आम आदमी पार्टी का पक्ष रखने के लिए मौजूद हैं, बहुत बहुत शुक्रिया Vimal ji, thank you so much for coming. Rajesh Dahiya साहब हमारे साथ congress का पक्ष रखने के लिए मौजूद हैं, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so. बड़ा रिलैक्स है, बड़े आराम से हैं, क्या बात है। या तो चुनाव खत्म हो गया है या चुनाव अभी, हाँ जी,
हर रणनीति हम जो ना रिलैक्स मूड में लड़ते हैं।
क्या बात है, मुझे पता चल गया, मुझे पता चल गया। ये सोनीपत, उसके बाद पानीपत और पानीपत के बाद सीधे कुरुक्षेत्र, गजब है भाई, इसी लाइन में सब कुछ है। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much. तो आप सारे लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जो बातचीत के सिलसिले को जोड़ेंगे। लेकिन ऐसे तमाम सारे लोग आते हैं जो बातचीत अपना कहना चाहते हैं। कुछ लोग तो मुझे लग रहा है कैनॉट प्लेस से सीधे चले आए यहाँ पर, क्योंकि पास है, बहुत दूर ज्यादा नहीं है दिल्ली से, तो आ गए। मुझे मालूम है आप कैनॉट प्लेस में मिलते हैं, वहां बहुत अच्छी बात होती है। आज आपसे बात नहीं करेंगे, आज यहां उनसे बात करेंगे जिनके लिए मैं आया हूं। बहुत बहुत शुक्रिया। बातचीत का सिलसिला शुरू करूं तो हमारे साथ जो एक शख्स सुमेर चंद जी मौजूद हैं, सामाजिक कार्यकर्ता हैं, छियासी बरस के हैं। और जब मैं यहाँ पे पहुंचा तो उन्होंने अपना परिचय दिया। मुझे छियासी के नहीं लगते, बल्कि लगता है जैसे कोई अट्ठाईस या उनतीस साल के हैं।
इसमें मेरा क्या कसूर भाई, <laughs> इसमें मेरा क्या कसूर है?
नहीं नहीं, मुझे बताया कि haryana की जिस जगह पे मैं मौजूद हूं वो पहलवानों की जगह है।
सात सात जून उन्नीस सौ तैंतीस को पैदा हुआ।
नहीं नहीं, मैंने उम्र थोड़ी ना।
ये मुहाना गांव के भी कुछ लोग बैठे, काफी लोग बैठे, बहुत बड़ा गांव है वहाँ।
अच्छा, नहीं नहीं, गांव तो बड़ा ही होगा, बिल्कुल होगा नहीं।
हाँ,
और यहाँ पे आसपास लोगों ने मुझे बताया कि पहलवानों का इलाका है और जबरदस्त खान पीन का तो कोई haryana में वैसे भी कमी नहीं है साहब, पूरे देश को खिलाते हैं आप।
खूब खाते पीते, खिलाते खिलाते नहीं, और एक्सपोर्ट भी खूब होता है।
हाँ हाँ, ये तो खैर इसमें तो दो राय नहीं साहब, इसमें तो दो राय नहीं।
यहाँ यहाँ का काम नहीं, बाहर भी बाहर बाहर भेजते।
जितना गेहूं आप पैदा कर देते हो पूरा भारत नहीं खा पाता है जितना आप गेहूं पैदा कर देते हैं जी, बाहर भेजते हैं। Thank you so much Sumesh Chand ji. तमाम सारे पदक इन्होंने जीते हैं, तमाम सारे पुरस्कार इन्हें मिले हैं, वैद्य भी हैं, नुस्खे भी जानते हैं। बहुत देर से बात हो रही थी, बोल रहे थे आप पैर पैर आपका क्यों इतना ज्यादा लंगड़ा रहे, क्या चोट लग गई? मैंने कहा हाँ, दो दिन पहले haryana में आए तो थोड़ा बहुत प्रसाद मिल गया मुझे haryana का, तो वही पैर में थोड़ी सी चोट लगी है।
जी
haryana में ठीक कर देंगे।
हाँ, haryana में ही ठीक कर देंगे। Thank you so much. लेकिन लेकिन मुझे जी जी बाबूजी, लेकिन मुझे जो दो चार चीजें कहनी है वो मैं जिक्र कर दूं। आ, आ, मुझे अरविंद कुमार ठक्कर साहब ने लेटर लिखा है। अरविंद कुमार ठक्कर साहब भावनगर गुजरात से हैं। इन्होंने मुझे पत्र लिखा और पत्र में लिख दिया bhaiyaji kahin cannot place Delhi. बहरहाल पत्र मुझे मिल गया है अरविंद जी, और मुझे सूचना मिल गई है और मैं उसको पढ़ के आपका जवाब जरूर दूंगा कि क्या है। मुझे आज आज मेरे ऑफिस से मुझे सूचना दी, जो हमारी bhaiyaji kahin की एक डेस्क है उसमें तमाम सारी चीजें जो आती हैं वो सॉर्ट आउट की जाती हैं। उसमें मुझे ठक्कर साहब आपका पत्र मुझे मिला, मैं आपका जरूर जवाब दूंगा जो भी बातचीत है। लेकिन जो यहाँ पे लोग आए हैं उनका समय बिल्कुल नहीं खराब करना चाहता मैं। जी बाबूजी नमस्ते। नाराज हैं क्या हमसे? नाराज हैं?
नहीं नहीं नहीं
नो, वैसे भी haryana का आदमी नाराज नहीं होता।
ना, नहीं होता जी कभी नहीं।
क्या बताइए साहब, क्या बात है, कहना क्या चाहते हैं?
मैं पानी के बारे में बोलना चाहता हूँ।
अच्छा
हमारे haryana में, आधे haryana में इधर के जिले को छोड़ के पानी की, पीने की भी समस्या आ गई।
जी,
खेतों में जो ट्यूबवेल है उनका पानी किसी का खारी है, फसल के लायक नहीं, बारिश होती नहीं।
अच्छा,
तो मैं कहाँ होगी, हमारे haryana में तो है ही नहीं।
इतना बारिश हो गई इस बार तो, अरे वहां बिहार तक सब डूब गया।
फिर मैं haryana की बात कर रहा हूँ ना,
नहीं नहीं, haryana की बात कर रहे हैं आप। क्या आप क्या बारिश नहीं हुई
सब सबसे कम बारिश यहाँ है। अच्छा दूसरी बात मैं आप कहो, हम अपने माध्यम से, इन सब भाइयों के माध्यम से केंद्र सरकार तक एक बात पहुँचाना चाहता हूँ।
है? जब बचाइए।
हमारे पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी का प्लान था कि नदियों को आपस में जोड़ा जाए।
हाँ हाँ
और वो मैं क्यों कह रहा हूँ, मैंने प्रधानमंत्री की स्टेट का हाल देखा, वहाँ एक छोटा सा जिला है छोटा उदयपुर, वहाँ साइकिल के टायर जितना गड्ढा था और औरतें थी साठ सत्तर, और वह कटोरा लेके अपने बर्तन में पानी भर रही थी, दो इंची पानी आ रहा था।
हाँ हाँ।
और वहाँ से नर्मदा नदी सत्रह अठारह किलोमीटर पे है, और वो जब आधी औरतों ने पानी भर लिया, पानी चला गया। अब ये समस्या हमारे haryana में भी आ गई। गांव में जो बीस बीस रुपए के कैंपर लेते हैं लोग, खरीदते हैं, पीने के पानी की समस्या आ गई। पूछिए इनसे।
गांव में अगर पानी पीने की समस्या, वैसे मैं अक्सर कहता रहा हूं, मैं बिल्कुल है समस्या है, और साफ पानी की पहले समस्या थी, लेकिन अब तो पीने की पानी अगर ना मिल नहीं मिल रहा है तो ये बहुत बहुत बड़ा मुद्दा है। आने वाले समय में मैं लगातार कहता रहा हूं कि ये मुद्दा सबसे बड़ा मुद्दा पर्यावरण में पानी जो है। और haryana में बताया इस बार आपने बारिश ही नहीं हुई, आपके यहाँ नहीं हुई साहब? तो साहब चुनाव तो खैर हो गई, बारिश ना हुई तो क्या हुआ, चुनाव तो होना ही है, चुनाव तो होना ही है जी। हाँ जी जी, खड़े होइए साहब, कहाँ से आए हैं, क्या है परिचय दीजिए।
चुनाव तो होंगे, चुनाव में तो कोई वो नहीं।
हाँ हाँ
हाँ, लेकिन पानी की बिल्कुल सही कह रहे हैं।
हाँ
एस वाई एल का जो मुद्दा है haryana का, वो भी कोर्ट ने भी, सुप्रीम कोर्ट ने भी haryana के हक में फैसला सुना दिया, और उसके बाद केंद्र को भी बोल दिया भाई haryana को इसके हक का पानी दिलवाया जाए, और फिर भी हमारी केंद्र सरकार हमारी कोई मदद नहीं कर रही है और हमारे खेत बिल्कुल सूखे पड़े हैं।
हाँ हाँ, हाँ हाँ।